अटल विहारी वाजपई एक तीन पंग्ति की चिठ्थी लिखें जिसकी तीसरी पंग्ति हो विज्या दश्मी की शुब कामना है और इस पंग्ति के बाद पूर्ण विराम लग जाए वाक्य में भी खत में भी और एक ऐसे नेता के सियासी करियर पर भी जिसे उसकी पार्टी के लोग ही नहीं बलकी विपक्षी भी चाड़क के कहा करते थे ये उन दिनों की बात है जब वीपी सिंग सयुक्त मूर्चा के नए अवतार जनता दल में आ गए थे और भारती जनता पार्टी के साथ 1989 के लोगसभा चुनाओं से पहले एक किस्म के टेक्टिकल एलाइंस की बात चल रही थी तब भारती जनता पार्टी की नुमाइंदगी करते थे अभी एक बरस पहले संग्ठन में आये महासचेव गोविंदा चार बीपी सिंग उनसे मिलकर निकले बाहर पत्रकार खड़े थे पूचा क्या चर्चा हुई पीपी सिंग के मूँ से निकला ये आदमी नहीं है कंप्यूटर है एक एक लोगसभा उसकी एक एक विधान सभा वहां के मुद्दे वहां के आंकडे वहां के जाती का ग्योरे और क्या रणनीती होने चाहिए इसको ऐसे रटी है जैसे ये बच् पार्तिय जन्ता पार्टी से तलाक का वीडियो है जिसकी बुनियाद अटल विहारी वाचपई ने रखी थी सितंबर 1997 थोड़ा फलसफाना हो जाते हैं क्योंकि उन दिनों दिल्ली दुरुस्त नहीं थी थी भी शायद जो बैठे थे गद्दी पर वो शंका से भरे थे हमेशा की तरह और जो नहीं बैठे थे वो साजिशें रच रहे थे इसके लिए तो संभावनाय नाम का शब्द इ कटल विहारी वाचपी दूसरे सीता राम केसरी वजह नर्सिम्मा राओ के बाद केसरी कॉंग्रेस की अध्यक्ष बन गए थे दरसल राओ को लगा कि अब जब कोर्ट में उनको बुलावा आ रहा है लखु भाई पाठक मामले में तो कहीं ऐसा नहों कि गिरफतारी हो और अ माते पर अध्यक्ष का मुकुट धर दिया कॉंग्रेस के समर्थन से केंदर में देवगोडा की सरकार चल रही थी पिर एक रोज चचा केसरी का मन किया उस कविता की तर्श पर जो हमने स्कूलों में पढ़ी थी यदि होता कि नर नरेश में केसरी बोले यदि होता प्रधान मंतरी में मन की करने के लिए उन्होंने देवगोडा सरकार गिरा दे अपनी सरकार बनाने की कोश्य की नहीं बना पाए सीपीम के महासचेव हरिकिशन सिंसुर्जीत अल गए जग मार के केसरी को एक और नाम पर सेहमत होना पड़ा वो भी जनतादल के नेता थे बिना जनाधार वाले नेता थे उनका नाम इंद्रकुमार गुज्राल था लेकिन जिस दिन गुज्राल ने शपत ली उस दिन से सब समझ गए थे कि अब जल्द ही लोगसभा चुना होंगे मध्यावदी चुना होंगे उदर भारती जनता पार्टी थी जो इस लोगसभा के शुरुवाती तेरा दिन सरकार चला चुकी थी अटल विहारी वाच्पेई के नित्रत्तुमे वाच्पेई और उनकी पार्टी ये जो राजनीतिक हालात थे दिल्ली के देश के इन पर लगातार नजर बनाए हुए थी नजर इन सब पर दुनिया के लोगों की भी थी खास तोर पर राजनाई खल के लोगों की ये लोग समय समय पर मिलते रहते बीजेपी के उन नेताओं से जो एहम थे ऐसी ही एक मीटिंग हुई 18 सितंबर 1997 को नई दिल्ली में तब भारती जनता पार्टी का ओफिस अशोक रोड में हुआ करता था पार्टी के संगठन महासचेप कोड़ी पकम नील मेगा चार गोविंदा चार यहीं बैठते थे वो मिले दो ब्रेटिश टिप्लोमेट से पियेचियू से पढ़े और फिर आर्सेस के प्रिचार के बने गोविंदा चार के लिए रुटीन जैसा था चुकि पार्टी 13 दिन के लिए सत्ता में रही थी कई राज्जियों में सत्ता में थी तो लोग आकर मिलते रहते थे चीज़ें समझने के लिए और यह 1997 का वो वक्त था जब बीजेपी के सत्ता में आने की संभावनाएं प्रबल थी तो ऐसे में गोविंदाचार का काम बढ़ गया था ऐसे भी वो लाल करशन रवानी जो उस मक्त पार्टी के राश्ट्री अध्यक्ष थे और राश्ट्री स्वयम सेवक संग दोनों की आखों के तारे थे चाहे राम जन भूमी आंदोलन हो उसका चुनावी डिजाइन हो या फिर सोशल इंजीन यह उन्हीं का दिया हुआ शब्द है जिसमें भारती जन्ता पार्टी ने कमंडल को मंडल की काट के एक औजार के तौर पर देखा और ऐसे नेताओं को आगे किया जो पिछडी जातियों से आते हैं तो हिंदुत प्लस जाती और उनका विकास करना रहा इसी मोहिम के तहट उत्तर प्रदेश में कल्यांर सिंग मद्य प्रदेश में उमा भारती जैसे नेताओं को आगे बढ़ थे वाचपई गोविंदाचार को नहीं जमते थे और यह लगाओ दो तरफा था एक बाइन की देखिए उनीस सुबाद में में बीजेपी के एक अध्वेशन हो रहा था उसमें भाशन देते हुए वाचपई ने जो अमूमन का व्यात्मक लहजे में बात करते थे ओपन एं करना जरूरी है मगर वो दूसरा साल था तब वाचपई धलान पर थे युग आडवानी का था लेकिन 1995 के आखिर में एक बार फिर समता हो गई थी मुंबई अधिवेशन में आडवानी ने वाचपई को पार्टी का पी-म घोशित कर दिया था अब 1997 पर वापस लौटते हैं गोविंद चार की डिप्लोमेट से मुलाकात के कुछ दिनों बाद हिंदी के अखवारों के गौसिप कॉलम में एक खबर छपी 6 अक्टूबर 1997 को मजमूर कुछ इस तरह था कि पार्टी के एक ताकतवर महासचिव ने जो संग के करीबी हैं विदेशियों के एक दल से कहा अ अटल भ्यारी वाचपई के खास पत्रकार भानुपरताफ शक्र जो कभी 5 जन्रे के संपाधक रहे वो द्यानी जागरण में कॉलम लिखते थे और उन्होंने इसमें विस्तार से लिखा जब यह सब हो रहा था तब अटल विदेश यात्रा पर थे बुल्गारिया के दौरे पर थे पुदिल्ली लोटे आते ही उन्होंने दो चिठ्थियां लिखी पहली अपने पहले निजी सचिव रहे पुराने दोस्त और मौजूदा पार्टिय अध्यक्ष लाल जी को हिंदी में तीन पंक्तियों की क्या लिखा वाजपईन है विदेश यात्रा से आने के बाद श्री गोविंदाचार का एक इंटर्व्यू पढ़ा पूर्ण विराम आपने भी जरूर पढ़ा होगा पूर्ण विराम विज्यादश्मी की शुपकामना है संकेत साफ था किसी के राजनी तिकवद का समय आ गया था मगर चिठ्थियां तो दो थी दूसरी सीधे और इसके बाद बड़ी सफाई से अटल खेमे के लोगों ने ये दोनों खत मीडिया में लीक कर दिए वाजपेई इतने पर ही नहीं थमे वह इस बार गोविंदाचार है और उन सबों को जो लगातार उनके नेत्रत पर या उनके चेहरे की काबलियत पर सवाल उठाते थे ठ मखटना के अगले रोज वो एक किताब के विमोचन समारों में गए नई दिल्ली में ही हुआ ये और यहां पर बीजेपी और संग के कई वरिष्ट में था मौजूद थे वाजपेई की बारी आये मंच से तंज में बोले मुझे अचरत होता है जब कोई बोलने के लिए बु कर रहेगी वाजपेई ने दो रोज बात फिर मुझ खोला तब तक देश की कई पत्रपत्रिकाओं में सर्वे पोल छपने लगे थे इनमें चुनाओं की संभावना में किसको कितने वोट मिलेंगे प्रधार मंतरी के पत के लिए कौन सर्वत्तम उमीदवार है इस तरह के इवेशन में पहुचे तो उन्होंने पार्टी को एक और स्पष्ट संकेत दे डाला वाजपई ने कहा राजनीतिक दल प्रधान मंतरी नहीं बनाते जनता बनाती है यह बात संगठन और समर्थन के संदर्व में कही गई थी लेकिन वो जो एक अंग्रेजी का मुहावरा होत जहां मैंने मुखोटा और मुखवाला कमेंट नहीं किया बोले कि अटल और अडवानी तो राम और लक्ष्वन की तरह हैं मेरे लिए कोई अपने राम के लिए इस तरह की भाशा कैसे इस्तमाल कर सकता है आज तक न्यूज चैनल को दी एक इंटर्विव में गुविंदाच को साफ कर दिया कि अभी आपको नेपत्थ में जाना होगा एक बार फिर भर पीछे गए तो आगे नहीं आ पाए क्योंकि आ गए थे अटल बिहारी और चले गए थे गोविंदाचार पहले पार्टी में कमजोर हुए फिर साल 2000 की शुरुवात में उन्होंने संग को जए अवकाश्मा और उसके बार वापसी, वापसी की बार्ट यह होती रही है गोविंदाचार के इस मुख और मुखौटा पृसंग' के बारे में कई बाते कही गई हैं गुविंद अचारे हमेशा इनकार करते हैं वाचपई के समर्थ तक हमेशा इसकी सत्यता में यकीन करते हैं यह जो मैंने आपको पॉलिटिकल किस्सा सुनाया इसके कई ब्योरे एक नई किताब से लिए गए हैं जिसका नाम है शेडोज ऑफ सेफरेन फ्रम वाचपई टू मोधी सवा नकवी हैं वरिष्ट पत्रकार हैं उन्होंने इंडिया तुड़े और आउट्लूक में लंबी समय तक काम किया है बीजेपी उनकी बीट रही है तो बीजेपी से जोड़े कई प्रसंग उन्होंने अपनी किताब में लिखे हैं जिनकी राजनीती में दिल्चस्पी है वो ये किताब पढ़ सकते हैं एक अच्छी रीडिंग होगी वेस्टेंड पॉब्लिकेशन ने इसको छापा है गोविन्दाचार की शक्सियत वैसे भी बहुत दिल्चस्प है मैं कई बार उनसे मिला हूँ तब मिला हूँ जब वो राजनीती में सक्वी नहीं थे संग और अलग-अलग संगष्णों का काम कर रहे थे एक चीज है उनकी जिसका मैं कायल हूँ और वो चीज है उनकी सादगी कभी आप राजनीती के तर भी बात करें तो कई आपको संधर्व देते हैं चूंकि पहले संग के काम से और उसके बाद जो किसानों के लिए काम कर रहे हैं उसके काम से देश में नोंने बहुत ब्रहमण किया है और इसलिए उनके पास बातों का किस्सों का अनभवों का और सीखों का पिटा रहा है लेकिन सियासत में एक सीख सबसे जादा मजबूत होती है जो शायद गोविंदाचार भूल गए और वो सीख यह है कि यहां पर किसी पर भी भर उसा नहीं करना चाहिए एक है अंदर की कहानी कि गोविंदाचार के वो नोट्स जिसमें ये टिपड़ी अंग्रेजी में लिखी थी किसके पास थे और किसके हाथ में पहुँच गया और कैसे खबर बाहर आ गई बाहर की खबरें अंदर की खबरें सियासत की तमाम उठाप तक की खबरें आपको सुनाता है दीललन टाउप अपने पॉलिटिकल किस्सों के जरिए एक और पॉलिटिकल किस्से के साथ हम फिर हाजर होंगे इस किस्से के बारे में अपनी राय से जरूर अवगत करवाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दें ताकि ये वीडियो अफ्लोड होते ही आप तक खबर पहुंच जाए वीडियो पसंद आए तो शेयर करें और कोई आलोचनात्मक्ति पुड़ी हो तब भी जरूर बताएं आपके